गुरु शिश्य परंपरा नित्यकला में वेदकाल से चलिया रही है। भरतनाट्यम में महान गुरूं की शिंखला ने इस महान कला को गर्त में जाने से बचाय रखा। और इसी से इस शताब्दी में फिर से लोग प्रेता प्राप्त हुई। महान नत्की कमला के गुरू श्री रमया पिल्लेई वर्वूर शैली के प्रमुक नटवनर है। गुरू रमया पिल्लेई ने अपनी शैली में नवीन अलंकारों का प्रेयोग किया है। मेरी शैली का इत्यास बहुत काचीन है। हमारे हाँ यह परमपरा कई प्लियों से चली आ रही है। कहते हैं हमारे पूर्वजो ने राजा शोलन की बेटी कुंदन वैकोने तिस भाया था। चित्रा विश्वेश्वरन जिन्नुने रमया पिल्लेई से नृत्ति की शिक्षा पाई थे। अब वड़बूर परमपरा को बढ़ाते हुए मदरास में अपना स्कूल चलाती है। गुरू रमया पिल्लेई के बारे में उन्होंने कहा। मेरी प्रारमधिक शिक्षा कलकता में हुई थी। और गुरू रमया पिल्लेई के पास जाने से पहले मेरे विचार ठोस रूप लेने लगे थी। मुझे डर था कि गुरू जी शायद मेरी पूर्व शिक्षा को नहीं मानेंगे। लेकिन सबसे पहली बात जो सामने आई हो थी उनके खुले विचार। उन्होंने मत से कहा कि हर शैली में कुछ ना कुछ अच्छा होता है। और जो भी अच्छा हो इसे ग्रहन करना चाहिए। में अच्छा हो और आपको था विच्छा करो साथ को है। गुरुजी के पास आने से पहले मेरा ध्यान बृत्य की शारीदिक पक्षपर अधित था। लेकिन उन्होंने मेरा परिचय इसकी गहराई और संदर्य से कराया उनका कहना है कि हम जो भी करें उस संदर दिखना चाहिए बालु बारंबत बारंबत नाल्टियंग बालु गुर्स्टेट प्रोंग अनलारकिन जनंगल रशिक करते कुर कारना अधिले रंडोंड़ सुल्ली काट्टराई खालिधासन मालवी आढ़ी नाल्टिय उत्तिले यदास्ते तदाद्रिष्टी इसका सिधान ते जहां हाच जाएगा वहीं दृष्टि जाएगी जहां दृष्टि जाएगी वहीं मन जाएगा और जहां मन जाएगा, वहीं भाव उपरेंगे, और जहां भाव है, वहीं रस है, सुगंध है। आध थैज्ञ करें आध och अध विफूर साखा आध भाव है। इस सूत्र का सही अनुसरन करना बहुत आवश्यक है वड़वूर शैली की प्रमुख बात है इसकी स्वरानुसारी इसे शोलू का उचरण भी कहते हैं इससे नृत्त को एक शाब्दिक रूप मिलता है शरीर और अंगों की असाधारन लोच पर विशेश ध्यान दिया जाता है इसकी चाल पंदनलूर शैली की सीधी रेखा वाली ना होकर सामत की चाल के समान होती है वर्णम का प्रदर्शन कर रही है वर्णम शुद्नित्त का एक अंग है और यहां जैनती कृष्ण भाव का एक प्रसंग कर रही है दिन्दा कथा दिन्दा कोडित थभूं सेचालूं और्न्रीयमादभूं गबुलत में रोगुनिले रित्य की किसी मूल गती का सिधान्त रूप में पदशन करना मुश्किल बात नहीं है आवश्रक है उसको जीवन देना मेरे गुरुजी इसको बहुत अच्छी तरह से बताते थी जैसे कि किसी भी गती में कोई जीवन्त बात का उधारन देना चाहिए उनकी बताई छोटी छोटी बातें रित्य का एक नया अनुभव देती हैं जैसे कि तेरे का तीन चौथाई मोड जो की बाद में मैंने मूर्तियों में भी पाया वित्य की संदर्य का सही अनुभव मुझे उन्होंने ही कराया वो हमेशना कहते थे कि हमें सोचने की प्रक्रिया पर ज्यादा ध्यान देना जाहिए वित्य में संदर्य भाव सही आता है झाल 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